क्या नाम है आपका?
राजू नाम है जी।
हाँ जी, खाने को लेकर काफ़ी ज़्यादा शिकायतें कर रहे हैं आप, क्या कुछ है शिकायतें?
हाँ जी। शिकायतें दस दिन पहले रोट आ, खाने आते थे और उसके बाद खाने नहीं आ रहा ना राशन कोई दे रहा है जी।
जी।
जो मैं हम लोग के पास पैसे तो खर्च हो गया। बस उसी लोग हम लोग हैं चाय चुय पी कर रह जाते हैं।
जी।
जी।
नहीं, सरकार की तरफ से, प्रशासन की तरफ से और कई ऐसे संस्थाएं भी हैं जो पैक्ड फूड टिफिन लेके पहुंचते हैं, वो लेके कोई नहीं आया?
नहीं आ रहा जी दस दिन पहले आ रहा था अब नहीं आ रहा कोई।
तो फिर कैसे गुजारा कर रहे हैं?
अब कैसे कर रहे हैं जो हम लोग पास जो पैसे पुैसे खरीद खरीद कर ले के खा रहे हैं बना रहे हैं क्या करें?
अच्छा ठीक।
वो भी जो पैसे थे खर्च हो गए सारे।
हाँ जी।
ऑटो भी नहीं चलने दे रहे कहाँ से कोई पैसे पुैसे लाएगा?
जी। अच्छा भैया, आपका क्या नाम है?
सतीश।
कब आया था यहाँ पर खाना आपको देने के लिए कोई?
खाना मेरे को दस पंद्रह दिन पहले तो मिल रहा था, इस समय तो मिल ही नहीं रहा बिल्कुल भी।
अच्छा, फिर दोबारा यहाँ लेके नहीं आए टिफिन?
नहीं आया, अब आ ही नहीं रहे बिल्कुल भी।
आपके पास जो प्रशासन के अधिकारी हैं, जो दूसरे लोग हैं, टिफिन लेके आए थे?
दस दिन पहले आता था जी, अब तो कुछ भी नहीं आता जी। और खाने के लिए बहुत दिक्कत है, मतलब इसलिए हम लोगों को घर भेज दिया सबसे बढ़िया है जी। क्योंकि घर चले जाएंगे तो वहाँ भी सुकून से रहेंगे, अपने माँ बाप के पास रहेंगे, अच्छे रहेंगे। और यहाँ पे तो दुखी हो रहे हैं जी। कोई भी चीज़ राशन वगैरह कुछ भी नहीं आता है जी।
नहीं, आस जी, आसपास कई लोग हैं जो गरीबों को खाना पहुंचा रहे हैं, क्या आपके पास कोई नहीं आया?
पहले आते थे जी, अब वो भी नहीं आते हैं। और नाम भी हमारा लिख के ले गए यहाँ पे, पुलिस वाले नाम भी लिख के ले गए, कह रहे राशन मिलेगा, सब कुछ मिलेगा, अभी तक कुछ भी नहीं मिला जी।
जो है खाना लेके प्रशासन के लोग और एनजीओ वाले आपके पास आए थे?
मैम जैसे भैया लोग बता रहे हैं कि दस दिन के दस दिन के पहले आता था, फिर इसके बाद बंद कर दिया गया है खाना पीना। यहाँ पर कोई कोई पूछने नहीं आ रहा है जी। कैसे क्या हालात है, कैसे क्या है, कुछ भी कोई नहीं आ रहा है जी यहाँ पर। अब जो कोठियों वाले जैसे कोई कभी कभार वो दान दे के चलो अपना राशन पानी दे गए दे गए, सरकार की तरफ से तो कुछ भी नहीं आ रहा है जी। पहले दस दिन पहले खाना आ रहा था, वो भी आना बंद हो गया है जी।
अच्छा, सरकार तो दावे कर रही है कि हम सभी गरीबों तक पहुंचा रहे खाना।
मैम यहाँ तो दस दिन पहले आ रहा था, उसके बाद बंद कर दिया गया है जी।
अच्छा, सूखा राशन भी नहीं है आपके पास?
नहीं, कुछ भी नहीं है जी।
जो पैक्ड फूड है, कई एनजीओ हैं वो भी बना रही है, साथ में एनजीओ है वो,
बना रहे हैं जी वहाँ पर, यहाँ वो कहते हैं वहाँ चले जाओ जी खाना यहाँ कोई नहीं देने आ रहा है जी। ऐसे कहते हैं कि अब इकट्ठा जाते हैं पुलिस वाले, फिर दिक्कत करने लग जाते हैं, पुलिस वाले मारने के लिए दौड़ने दौड़ने लग जाते हैं, कहाँ जा रहे हो आप लोग।
रेड क्रॉस वाले भी नहीं आते।
नहीं, कोई नहीं आ जा रहा जी। हाँ जी।
अच्छा ठीक है, तो आप इन्हीं की जुबानी सुन सकते हैं कितनी शिकायतें इन लोगों की हैं। सरकार हालांकि दावे कर रहा है कि वो सभी गरीब तबके के लोग हैं उन तक खाना पहुंचा रहे हैं, लेकिन प्रशासन की कोशिश जो है अभी भी जारी है, उससे हम इनकार नहीं करते हैं। लेकिन ये जो गरीब तबके के लोग हैं इनका ये कहना है कि 10 दिन पहले, हफ्ते भर पहले यहाँ पर पैक्ड फूड जो है इन्हें दिया गया था, लेकिन उसके बावजूद कोई इनके पास नहीं पहुंचा। अगर ये खाने की तलाश के लिए कहीं दूर जाने की भी कोशिश करते हैं तो पुलिस अधिकारी की तरफ से इन्हें रोक दिया जाता है, मजबूरन इन्हें यहीं पर रहना पड़ता है, जिसके चलते ये कई समस्याएं और कई दिक्कतें हैं जो अपनी साझा हमसे कर रहे हैं। कैमरामैन शरद के साथ swaraj express के लिए chandigarh से ईशा ठाकुर।